Hello everyone, welcome back to let's learn with me. आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UKG class के लिए English वर्कशीट और इसमें हम देखेंगे वॉवल साउंड आई और ये एक रिवीजन वर्कशीट है। अगर आपने बच्चों को वॉवल साउंड आई इंट्रोड्यूस करा दिया है तो उसके रिवीजन के लिए बहुत ही हेल्पफुल वर्कशीट है ये। So here is our first question, join the letters to make three letter words. यहाँ पर कुछ लेटर्स दिए हैं, इन्हें ज्वाइन करके थ्री लेटर वर्ड बनाना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है बी आई एन, तो ये हो जाएगा बिन। यहाँ पर लिख देंगे B I N bin. Next is T I N, तो ये हो जाएगा tin, T I N tin. L I T, तो ये हो जाएगा lit, L I T lit. Z I P, तो ये हो जाएगा zip, Z I P zip. इसी तरीके से यहाँ पर है एस आई पी, तो ये हो जाएगा sip. P I N pin, F I T fit, K I T kit. तो इस तरीके से यहाँ पर लेटर्स को ज्वाइन करके थ्री लेटर वर्ड्स बनाने हैं और साथ में आपको इनकी रीडिंग की प्रैक्टिस भी ज़रूर करानी है। Next question is name the picture. यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, इन्हें आइडेंटिफाई करना है एंड इनके नेम लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है जिप, तो यहाँ लिखेंगे Z I P zip. Next is pin, तो यहाँ पर हो जाएगा P I N pin. Lip है तो यहाँ पर लिखेंगे L I P lip. Next is bib, तो यहाँ पर लिखेंगे B I B bib. Lit, तो यहाँ पर हो जाएगा एल आई टी लिट। इसके बाद यहाँ पर है बिन, तो ये हो जाएगा B I N bin. Next question is fill in the missing letter. यहाँ पर हमें कुछ इमेजेस ड्रॉ करके दी गई हैं एंड इनके वर्ड्स भी लिखे हैं, लेकिन इनमें कुछ लेटर्स हैं जो मिसिंग हैं। तो क्या करना है, यहाँ पर इन इमेजेस को आइडेंटिफाई करना है, इनके नेम को प्रोनाउंस करना है और देखना है कि कौन सा साउंड यहाँ पर मिसिंग है, उस लेटर को यहाँ पर लिख देना है। जैसे कि फर्स्ट है हिल, तो यहाँ पर लिखा है एच डबल एल, यहाँ पर मिसिंग है आई, तो यहाँ पर फिल करेंगे आई, ये हो जाएगा हिल। नेक्स्ट is tin, यहाँ पर लिखा है टी एन, तो यहाँ पर भी मिसिंग है लेटर आई का साउंड, यहाँ पर फिल कर देंगे आई, ये हो जाएगा टी आई एन टिन। इसी तरीके से यहाँ पर बनी हुई है फिश और यहाँ पर है एफ एस एच, तो यहाँ पर भी फिल करेंगे आई, आई मिसिंग है तो ये हो जाएगा F I S H fish.
नेक्स्ट is pin, यहाँ पर है पी एन, यहाँ पर फिल कर देंगे आई, तो ये हो जाएगा पी आई एन पिन। यहाँ पर है निब और लिखा हुआ है एन बी, यहाँ पर भी फिल कर देंगे आई, तो ये हो जाएगा एन आई बी निब। फिर यहाँ पर है फिग, एफ और जी लिखा हुआ है, यहाँ पर फिल कर देंगे आई, तो ये हो जाएगा एफ आई जी फिग। इस तरीके से इसे कंप्लीट करेंगे। Next question is circle the correct word for given picture. यहाँ पर हमें कुछ इमेजेस दी गई हैं, इन्हें आइडेंटिफाई करना है एंड इनके सामने कुछ वर्ड्स लिखे हैं, तो देखना है कि कौन सा वर्ड इस पिक्चर के लिए सुटेबल होगा, उसे सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट इमेज में यहाँ आप देख सकते हैं दो ट्री बने हुए हैं और यहाँ पर एक एरो है जो इंडिकेट कर रहा है बड़े वाले ट्री को, तो यानी कि ये पिक्चर इसके लिए हमें जो वर्ड ढूंढना है वो है बिग। ये स्मॉल है और बिग इंडिकेट किया गया है, तो हमें यहाँ पर ढूंढना है बिग। तो यहाँ पर लिखा है B E G bag, B I G big, B A G bag, B U G bug. So correct word is B I G big. इसे क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पर है डिग, तो यहाँ पर देखेंगे डिग कहाँ पर लिखा है, ये है डी आई जी डिग, इसे क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे। फिर यहाँ पर है किड, तो यहाँ देखेंगे किड कहाँ पर है, ये रहा के I D kid, इसे सर्कल कर देंगे। इसी तरीके से अगला है पिन, तो यहाँ पर देखेंगे पिन कहाँ है, यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसे सर्कल कर देंगे। इस तरीके से इसे कंप्लीट करना है। Next question is match with similar word. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, थ्री लेटर वर्ड्स हैं एंड इनके अपोजिट साइड में भी सेम वर्ड हैं, लेकिन रैंडम ऑर्डर में लिखे हैं। तो क्या करना है, इन वर्ड्स को इनके अपोजिट साइड ढूंढना है और उसके साथ में मैच कर देना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है टिप, तो यहाँ देखिए टिप कहाँ पर लिखा है, यहाँ पर है, तो इसे इस तरीके से मैच कर देंगे। नेक्स्ट is zip, तो इसे मैच करेंगे जिप के साथ। यहाँ पर है एस आई टी सिट, इसे मैच कर देंगे सिट के साथ। फिर यहाँ पर है पिट, तो इसे मैच कर देंगे पिट के साथ। और यहाँ पर है पिग, तो इसे मैच कर देंगे पिग के साथ। इस तरीके से यहाँ सिमिलर वर्ड्स को मैच करना है। Next question is circle the odd one. यहाँ पर हमें कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड दिए गए हैं, तो इनमें देखना है कौन सा वर्ड है जो डिफरेंट है, ऑड है, उसे सर्कल कर देना है। हर एक ग्रुप में ढूंढेंगे। तो पहला ग्रुप यहाँ पर है K I D kid, K I double L kill, K I T kit, K E G keg. तो यहाँ पर ऑड कौन सा है, केग।
क्योंकि सभी वर्ड्स में लेटर आई का साउंड है लेकिन यहाँ पर नहीं है, ये डिफरेंट है, तो इसे क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे। नेक्स्ट ग्रुप है P I T pit, P I N pin, P E G peg, P I G pig. तो यहाँ पर पेग डिफरेंट है, इसे सर्कल कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर है B E G beg, B I G big, B I B bib, B I T bit. तो यहाँ पर डिफरेंट कौन सा है, बी ई जी बैग, इसे सर्कल कर देंगे। और फिर यहाँ पर है F I G fig, F I N fin, F I T fit, F U N fun. तो यहाँ पर डिफरेंट हो जाएगा एफ यू एन, इसे सर्कल कर देंगे। Next question is write rhyming words. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड दिए गए हैं, इनके राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। जैसे कि फर्स्ट है फिन, तो फिन का राइमिंग वर्ड हो जाएगा बिन, यहाँ पर लिख देंगे B I N bin. Next यहाँ पर है सिट, तो इसका राइमिंग वर्ड हो जाएगा fit, F I T fit. Big है तो यहाँ पर हो जाएगा dig, D I G dig. फिर यहाँ पर है किड, तो यहाँ पर हम लिख देंगे L I D lid, kid का राइमिंग वर्ड हो जाएगा लिड। फिर यहाँ पर है लिप, तो इसका राइमिंग वर्ड हो जाएगा tip, T I P tip. Bib है तो इसका हो जाएगा nib, N I B nib. इस तरीके से यहाँ पर जितने भी वर्ड्स हैं इनके राइमिंग वर्ड लिखेंगे। Next question is circle the words with sound of I. यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, इनमें देखना है कि कौन से वर्ड में लेटर आई का साउंड है, उसे सर्कल करना है। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पर है bag, P A G bag, तो इसमें आई का साउंड नहीं है, इसे हम सर्कल नहीं करेंगे। फिर यहाँ पर है बी आई जी बिग, तो इसमें लेटर आई का साउंड है, इसे हम क्या करेंगे, सर्कल कर देंगे। इसी तरीके से यहाँ पर एस आई टी, इसमें लेटर आई का साउंड है, इसे सर्कल करेंगे। फिर यहाँ पर है P I T, F I T, N I B nib, P I G pig, F I N fin, S I P sip, B I B bib, और यहाँ पर है एल आई डी लिड। तो इस तरीके से यहाँ पर जितने भी ऐसे वर्ड्स हैं जिसमें कि लेटर आई का साउंड है उन्हें हम फाइंड करेंगे और सर्कल कर देंगे। सो, ये थी आज की वर्कशीट। होपफुल वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें channel let's learn with me को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.